अमर होना किसकी इच्छान रही है? इंसान का सरीर 724 लाग क्रोड कोशिकाओं से बनी होती है कोशिका यानि सेल या हमारी सरीर की मेन भूमिका निभाती है हमारे सेल के पावर हाउस कहे जाने हमाले माइट्रो कांड्रिया यह सरीर को उर्जात देने का काम करते हैं जैसे जैसे यह माइट्रो कांड्रिया कमजोर होते हैं वैसे वैसे शरी बुढ़ा होता चला जाता है एक सेल में कई माइट्रो कांड्रिया होते हैं अमर होने के लिए सबसे पहले हमें माइट्रोकांट्रिया की एंट्रोपी को रोकना होगा आपको पता होना चाहिए कि विसोभर में कई लोग आर्टीफेसियल दिल या डिवाइस के सहारे जिंदा है अमेरिकी कंपनी जिसका नाम एल्टोस लैब इस कंपनी के विए ज्यानिक इस लैब में फ्रियोप कर रहे हैं इंसान के सरीर में पुरानी हो गई सेल को स्टेम सेल में बदला जाएगा स्टेम सेल एक तरह के रोम मेटरियल है इसे सरी के अलग-अलग अंगो का निर्माल होता है सेल सेविसेस परकार की नई कोसिकाई बना जा सकती है और आप सोच लेजिए कि अगर कोसिकाई यानि सेल्स आपकी जीमन भर नई सेल्स बनती रहेंगी तो आप कभी बुढ़े नहीं होंगे आपकी मृत्ति भी टलती जाएगी अलटोस लेब में बिग्यान के छेतर में नोबल प्रुसकार जीतने वाले को भी अपने साथ ले लिए हैं तो आप सोचिए फिर वो सब मिलकर इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं बिग्याने को को उमीद है कि सुरुआत में कम से कम 50 वर्स तक उमर बहा सकेंगे और यह अपलबदी बहुत ही जल्द हासिल होगी इसी बात पर एक लाइक तो बनता है दोस्तों तब तक अपना ख्यार रख किये फिर मिलते अगले वीडियों में टेक एर बाई दोस्तों